हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों क्लास टेंथ का चैप्टर हमारा चल रहा है electricity, जिसमें आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट थर्टीन। और आज का हमारा टॉपिक क्या है बच्चों, आज हम देखेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ resistance. देखिए, अगर हम resistance को कंबाइन करते हैं तो हमारे पास दो वे है, ठीक है, दो रास्ते हैं, दो तरीके हैं हमारे पास कि हम resistance को किस तरीके से कंबाइन करेंगे, ठीक है। तो किसी सर्किट में resistance दोनों ही तरीकों के बारे में स्टडी करेंगे, लेकिन आज के टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। ये जो कॉम्बिनेशन होता है ना, ये टू टाइप्स का होता है। <clears throat> एक तो आप resistance को सीरीज में अटैच कर सकते हो और दूसरा आप resistance को पैरेलल कंबाइन कर सकते हैं। तो पैरेलल में भी कॉम्बिनेशन हम कर सकते हैं और इसको हम सीरीज में भी कॉम्बिनेशन कर सकते हैं, ठीक है, resistance का। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, सीरीज कॉम्बिनेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। देखिए, सबसे पहले मैंने ले लिया एक, यहाँ पर एक सर्किट ले लिया। इस सर्किट में आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक ammeter है। मैंने एक यहाँ पर बैटरी ले लिया है। इस बैटरी में मैंने दो सेल लगाए हैं, ठीक है। ये बैटरी का छोटा वाला लाइन नेगेटिव पोटेंशियल मतलब low potential को ये रिप्रेजेंट कर रहा है और बड़ा वाला लाइन जो है वो High potential को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर स्विच मैंने ऑन किया, जब स्विच ऑन किया तो इसमें current फ्लो होना स्टार्ट हो गया है और current किधर से किधर की तरफ जाता है, तो High potential से low potential की तरफ current जाता है, यानी कि current का मूवमेंट कुछ इस तरीके से इस डायरेक्शन में होने वाला है। अगर मैं आपसे पूछूं कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स किधर की तरफ मूव करेंगे तो आप बोलेंगे फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट यहाँ से होकर के यूं इस तरीके से होने वाला है, ठीक है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जिस डायरेक्शन में मूव करते हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में हमारा current मूव करता है। या आप यूं याद रखिए कि current जो होता है वो ऑलवेज High potential से low potential की तरफ जाता है, ठीक है। अब हमने इस सर्किट में जोड़ा है यहाँ पर क्या, यहाँ हमने ले लिया resistance. पहले मैंने जो resistance लिया है, resistance का मतलब क्या, रुकावट, ओके। तो मैंने इस सर्किट में resistance लिया है, ये जो मेरा resistance है ये ब्लू वाला और ये resistance है रेड वाला। तो ये resistance R1 इसको मैं मान लेती हूँ और इसको मैं मान लेती हूँ कि ये resistance R2 है। दोनों ही resistance को मैंने एक ही लाइन में अटैच किया है, ठीक है। ये वायर है और इसी इसके बाद हमने resistance ले लिया, फिर हमने यहाँ पर दूसरा वाला resistance ले लिया और फिर वायर को कंटिन्यू कर लिया है, ठीक है। तो ये जो इस तरीके से कॉम्बिनेशन जो होता है कि एक resistance आपने लगाया, फिर आपने दूसरा resistance लगा लिया, फिर आपने तीसरा resistance लगा लिया, चौथा लगा दिया, है ना, आपके जितने मन है उतने resistance को अगर इस तरीके से आपने कंबाइन कर लिया अलग अलग, तो इसको हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर resistance का ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ये सीरीज कॉम्बिनेशन कहलाता है। तो यहाँ पर जो resistance का कॉम्बिनेशन किया गया है इसको सीरीज में इसको कंबाइन किया गया है। यदि इन्हीं दोनों resistance को उठा करके अगर मैं इस तरीके से कुछ अटैच करती, जैसे यहाँ से देखो ये ये यहाँ पर ये गया है ना, मतलब सॉरी यहाँ से ये वायर यहाँ पर पहुंच रहा है, इसको भी हम ले लेते हैं क्या, इसमें भी हम स्विच ऑन कर देते हैं। तो चलो यहाँ पर स्विच ऑन कर दिया हमने, ये इसका पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया, high potential low potential. High potential से current चलना शुरू करेगा और चलते जाएगा चलते जाएगा चलते जाएगा, और ये यहाँ से होते हुए और इस तरीके से low potential की तरफ आ रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो मेरे resistance है ना, यहाँ से दो वायर लेना पड़ रहा है मुझे, और एक resistance को यहाँ से, यहाँ पर देखिए वायर चेंज नहीं हो रहा है, वही वायर है, ठीक है, सेम वही वायर है, और उसी वायर में हमने उसको भी अटैच किया, उसी वायर में हमने उसको भी अटैच कर लिया, दूसरे वाले को। दो वायर की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर क्या है कि यहाँ से इसको लेकर के resistance को ऊपर लगाया गया, ठीक है, फिर यहाँ पर ला करके अटैच किया गया, और दूसरा resistance को नीचे लगाया गया। मतलब इन दोनों resistance को अगर आप देखेंगे तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है, दोनों ही resistance एक दूसरे के पैरेलल है। पैरेलल का मतलब क्या हो गया, जैसे कॉपी की दो लाइनें होती है ना, तो इस तरीके से पैरेलल में आपने resistance को यहाँ पर अटैच किया। अब पैरेलल में resistance को कंबाइन करने का भी हमको एक विशेष फायदा मिलता है। तो हम किस प्रकार का फायदा चाहते हैं, ओके, हमारा जो इलेक्ट्रिकल डिवाइस है उस डिवाइस में क्या रिक्वायरमेंट है, हमको current ज़्यादा चाहिए या हमको current कम चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से हम resistance को सीरीज में या पैरेलल में कंबाइन करते हैं। अभी फिलहाल पैरेलल वाला हम लोग इसमें टॉपिक में नहीं पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पर सिर्फ ये देख रहे हैं कि इस तरीके का अगर कॉम्बिनेशन होता है तो इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन कहा जाता है। बस यहाँ पर इसको देख करके स्टॉप करेंगे, पैरेलल हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ओके। तो ये सीरीज आपको समझ में आ गया कि सीरीज में एक resistance है, उसके बाद दूसरा है, उसके बाद तीसरा है, उसके बाद चौथा है, ठीक है। तो सारे resistance जो है वो एक के बाद एक के बाद एक जुड़े हुए हैं, ओके। तो इसको हम क्या बोलते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन है। अब सीरीज कॉम्बिनेशन में अब हमने क्या किया कि मान लो इन दोनों resistance को हमने हटाया है ना, और दोनों resistance को हटा करके उसकी जगह पर एक ही resistance लगा दिया, तो क्या हम ऐसा नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन हमको ध्यान इस बात का रखना पड़ेगा कि ये दोनों resistance आपने जब हटाया ना, तो उसकी जगह पे जो आपने resistance लगाया है वो resistance एक ही आपने resistance लगा दिया चलेगा, लेकिन ये एक resistance इन दोनों resistance के बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ठीक है। अब मान लो कि मेरे पास तराजू है, उस तराजू में अगर मैंने एक किलो का मैंने उसमें रखा है, ठीक है ना, एक किलो का वजन उसमें रखा है, इधर तौल के देते हैं ना कि एक किलो चीनी ले रहे हैं तो एक साइड में शक्कर रखा हुआ है और एक साइड में एक किलो का यहाँ पर बाट रखा हुआ है, तो एक किलो रखा हुआ है, ठीक है। अब अगर मैं एक किलो वाले को हटा देती हूँ और उसके जगह पर मैं दो आधे आधे किलो के रख देती हूँ तो भी तो मेरा काम बराबर ही होगा ना, दो आधे किलो को भी मिलाएंगे तो एक किलो ही बनेगा। तो बिल्कुल वही काम यहाँ पर भी किया जा रहा है कि दो resistance यहाँ पर हमने इस्तेमाल किया, दोनों को हटा दिया, लेकिन उस दोनों के resistance को कंबाइन करेंगे तो जो resistance बनेगा, ठीक है, उतना ही resistance यहाँ पर लगा दिया। मतलब वहां पर आधा किलो आधा किलो लिया था और यहाँ पर ये एक किलो ले लिया गया है। बात आपको समझ में आई? तो एक भी हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया, उन दोनों को हमने कंबाइन कर दिया, तो ये क्या कहलाएगा, equivalent resistance, है ना, कि उसके ये क्या है, इक्विवेलेंट है, मतलब उसके बिल्कुल ये इक्वल है, ओके। equivalent resistance हमने लिया, मतलब उसमें और इसमें current फ्लो कर रहा है ना, तो current से आप पूछेंगे कि तुमको कहीं कोई दिक्कत आई क्या, वहां जितना तुमको resistance, resistance मतलब रुकावट, तुमको इस वाले सीरीज में रुकावट जितनी मिली उतनी ही रुकावट तुमको इसमें मिली या कुछ अलग हुआ? तो current कहता है कि नहीं, मुझे तो पता ही नहीं पड़ा, बिल्कुल सेम टू सेम था दोनों में, यानी दोनों में कहीं भी कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। मतलब current में दोनों सर्किट आप एक ही मानेंगे कि एक ही सर्किट है, बस इसमें दो resistance रखा हुआ है और यहाँ पर एक ही resistance रखा हुआ है। तो यहाँ पर जो एक resistance है ना वो उन दोनों resistance के इक्वल है। तो हम मान सकते हैं कि R one plus R two दोनों को इक्वल कर दीजिए, तो ये आर जो resistance है वो उसके R one plus R two के क्या है, equivalent resistance है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। तो बस वही, जैसे कि एक किलो है तो आधा किलो आधे किलो मिला करके क्या हो गया, ये ये वन के जी हो गया, ठीक है। अब देखो, अब ये वाला सर्किट इस वाले सर्किट के क्या है, बिल्कुल सेम टू सेम है, एज इट इज है, ओके। अब इसमें इस तरीके से अब देखो current फ्लो हो रहा है ना। अब हम आ जाते हैं यहाँ से इसी सर्किट को उठाया है यहाँ पर और नेक्स्ट स्टेप समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि उसी, है ना, अब इस वाले सर्किट को हम ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम इसमें दिखाएंगे कि R one, R two, R three, है ना, हमने इस तरीके से दो या तीन से resistance लिए। यहाँ तो एक ही resistance है, एक resistance है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ resistance कैसे हुआ, नहीं हुआ ना। हमको क्या करना है, कॉम्बिनेशन ऑफ resistance दिखाना है। तो इसके लिए हमको दो या दो से अधिक resistance की जरूरत पड़ेगी कि इन दोनों को अगर हमको कंबाइन करना रहे तो हम इसको कैसे कंबाइन करेंगे। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, वापस वो कॉम्बिनेशन वाला ले लेते हैं। तो हमने ये कॉम्बिनेशन वाला resistance ले लिया। अब इसमें, इसमें हम क्या देख रहे हैं, बाकी सारी चीजें तो वैसे की वैसे ही रहेंगी, current यहाँ से फ्लो हो रहा है, सब कुछ ऐसे ही, तो current इसमें हर पॉइंट पे सेम ही रहेगा, मतलब High potential से low potential की तरफ एक ही वायर में जब ये फ्लो कर रहा है, एक ही वायर में कहीं कुछ भी नहीं इसमें चेंज हो रहा है, तो इसमें current क्या होगा, सब जगह इक्वल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो current की वैल्यू है वही current की वैल्यू यहाँ रहेगी, वही current की वैल्यू यहाँ रहेगी, वही यहाँ रहेगी, वही यहाँ रहेगी, यहाँ भी रहेगी, यहाँ भी रहेगी, यहाँ भी रहेगी। ये चीज़ मैंने डॉट बना बना करके आई आई लिख करके आपको ये समझाया कि current सब जगह क्या है इसमें सेम है, ठीक है, लेकिन अलग है। क्या अलग है इसमें, potential difference अलग है, ओके। जब यहाँ से हम चलते जा रहे हैं तो potential difference देखो, हाई, High potential से जब हम चलना शुरू करेंगे तो यहाँ पर potential difference high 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 high, ठीक है। अब potential difference धीरे धीरे क्या होने लगता है, लो होने लगता है, ठीक है। और लो होते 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 आकर के वो लो मतलब मिनिमम potential difference के साथ मैच कर जाता है, ठीक है। तो High potential difference से अब हम किधर की तरफ आ रहे हैं, low potential difference की तरफ आ रहे हैं। तो मतलब आप छत की सौवें सीढ़ी से और नीचे उतर रहे हैं तो ठीक है, आप 90 पर आए, 80 पर आए, 70 पर आए, करते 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 आप एकदम ऊपर से छत से नीचे फर्श पे आ गए। तो यहाँ पर भी यही High potential से चलना शुरू करते हैं, current चलना शुरू करता है और चलते चलते धीरे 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 इसका पोटेंशियल क्या होता जाएगा, रिड्यूस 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 रिड्यूस, है ना, पोटेंशियल कम होते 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 घटते घटते और यहाँ तक आते आते पोटेंशियल क्या होता है, मिनिमम हो जाता है, एकदम कम हो जाता है, ठीक है। क्योंकि ये जो लाइन है ये यहाँ पर मिनिमम पोटेंशियल को शो कर रहा है, तो यहाँ पर यानी कि पोटेंशियल क्या होगा, मिनिमम हुआ, तो मिनिमम एकाएक तो होगा नहीं, हाई से चलते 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 और यहाँ जाते जाते पोटेंशियल क्या होता है, मिनिमम होता है। तो अब अगर हम सिर्फ बाकी पूरे वायर को हम छोड़ देते हैं, सिर्फ हम resistance की बात करते हैं कि resistance में potential difference कितना है, ठीक है।
तो resistance की अगर हम बात करें तो देखो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में मैंने ले लिया, हम्म, तो ये वाला पॉइंट जो है यहाँ, ठीक है, देखिए इस वाले पॉइंट से और इस वाले पॉइंट पर हमारा ये वाला एक resistance हमारा यहाँ पर खत्म हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर मैंने ले लिया तो पोटेंशियल कितना कम हुआ, पोटेंशियल तो मैंने आपको बताया ना कि पोटेंशियल यहाँ पे क्या होता जाएगा, electric potential difference यहाँ पर कम होते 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 और यहाँ पर क्या हो जाता है, एकदम कम हो जाता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक potential difference कितना कम हुआ, कितना potential difference डिक्रीज हुआ है, ठीक है, डिक्रीज हुआ मतलब ड्रॉप हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है, कम हो रहा है, उतने पूरे potential difference में से उतना potential difference कम हो रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक जो potential difference में कमी आई है ना, उसको हम मान लेते हैं कि वो कमी वी वन है, ठीक है। potential difference में जो कमी आई, क्योंकि potential difference यहाँ से चलना शुरू कर रहा है और potential difference अगर हम मेजरमेंट करेंगे तो हम देखेंगे कि पोटेंशियल धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो इस दो, इस पॉइंट और इस पॉइंट तक जो हमारा ब्लू वाला resistance है, इसके इस छोर से इस छोर तक अगर हम देखते हैं potential difference की कितना कम हुआ, तो हम मान लेते हैं कि वो जो कमी आई है ना potential difference में, वो है वी वन. इसी तरीके से हम रेड वाले के इस छोर से इस छोर तक मान लेते हैं कि जो potential difference में कमी आई है वो कितना है, वो है वी टू, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो पूरा potential difference में कमी आई है, अगर उसको आप जैसे हमने जो इसको ऐड किया उसी तरीके से अगर हम इसको भी ऐड करते हैं कि टोटल कितना potential difference कम हो गया, तो आपको पूछा जाएगा जब टोटल, तो आप टोटल में क्या बोलेंगे कि वी वन और प्लस वी टू, ठीक है, यानी कि वी वन यहाँ से लेके यहाँ तक potential difference कम हो गया, तो इसने यहाँ पर कितना कम हुआ, यहाँ पर potential difference में कितनी गिरावट आई, यहाँ पर potential difference में कितनी गिरावट आई, दोनों की गिरावट को ऐड कर दो तो पता पड़ जाएगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक में टोटल गिरावट कितनी आई है। बात आपको समझ में आ गई। तो ये टोटल potential difference कितना यहाँ पर डिक्रीज हुआ है, ये आपको कौन बताता है, V is equal to V one plus V two, दोनों को हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया, ठीक है। तो वी वन potential difference यहाँ पर ड्रॉप हुआ, वी टू potential difference यहाँ पर ड्रॉप हो रहा है, यानी कि ये हमारा क्या है, इस resistance को हमने नाम दिया है आर वन, तो आर वन में जो potential difference है वो है वी वन, और जो हमारा ये आर टू है, आर टू में जो potential difference है वो हो गया, potential difference का जो ड्रॉप है, जो कम हो रहा है potential difference, वो हो गया वी टू, ठीक है। तो ये हमने जो लिया है resistance, ये हमारा आर टू resistance है, और ये जो हमने resistance लिया है ये आर वन resistance है। क्लियर। अब current की बात करें तो current तो यहाँ से पोटेंशियल, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है current, और current पूरे वायर में क्या है, एक जैसा, ठीक है। यहाँ का current, यहाँ का current, यहाँ, यहाँ, क्योंकि एक लाइन में ही चलते जा रहे हैं ना, उसी वायर में चलते जा रहे हैं, तो एक वायर में current कहीं ज्यादा कहीं कम तो होता नहीं है, एक वायर में तो current पूरा ही जाता है ना, एक जैसे ही जाएगा। तो यहाँ पर कोई, यहाँ पर देख रहे हैं कोई अटैचमेंट, कोई बाइंडिंग कुछ नहीं है, ठीक है। तो पूरा वायर जब एक ही है तो current यहाँ से लेके वहाँ तक एक समान फ्लो होगा। तो यहाँ से आप पूरा आप देख रहे हैं कि current क्या है, current हर जगह समान है, ठीक है, एक जैसा है। तो टोटल potential ड्रॉप, कितना पोटेंशियल कम हुआ, ठीक है, कितनी ड्रॉप का मतलब उसमें कितनी गिरावट आई, ठीक है, कितना गिरा है पोटेंशियल, तो टोटल पोटेंशियल गिरा है V is equal to V one plus V two, इतना पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है। बट current, current सब जगह क्या है, कांस्टेंट है, मतलब इक्वल है, current में कहीं भी गिरावट नहीं आएगी। वैसे भी एक वायर को आप लेकर के, एक ही वायर है और हर जगह उसकी थिकनेस अगर बराबर है तो उस और हर वो एक ही मटेरियल से अगर बना हुआ है, temperature भी हमने कांस्टेंट रखा है, ठीक है, potential difference भी हमने कांस्टेंट रखा है, और वहाँ से current अगर हम देना शुरू करेंगे और उस पूरे वायर को हमने सर्कल करके और बैटरी के दूसरे अगर एंड से टर्मिनल से जोड़ दिया, ठीक है, low potential से जोड़ दिया, तो भाई current तो पूरे वायर में इक्वल ही होगा ना, या यहाँ पर आपको जोड़ ज़्यादा झटका लगेगा और वहाँ कम झटका लगेगा, ऐसा तो होगा नहीं, क्योंकि वायर एक ही है, उस वायर में कहीं कोई चेंजेस नहीं आ रहा है, तो इस वजह से क्या होगा, current सब जगह इक्वल होगा, बराबर होगा, ठीक है। ये इतनी बात आपको समझ में आ गई। देखिए तो यही कह रहा है यहाँ पर कि पहला जो हमारा resistance है उस resistance में का, उस resistance को हम आर वन मानते हैं, उसमें जो potential difference में गिरावट आई वो है वी वन, और current तो सेम ही रहेगा, तो current है आई, ठीक है। अब जो दूसरा हमारा है उसमें resistance को हम मान रहे हैं कि वो हमारा resistance are to है, और यहाँ पर जो गिरावट आई वो we to है, और current क्या है, current तो आई है, सेम है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप ohm's law फॉलो करते हैं तो ohm's law में आपने क्या देखा था, V is equal to I R, ठीक है। तो V is equal to I R इसको लिखो या इसको आर आई लिखो, दोनों एक ही बात है। तो यहाँ पर V क्या है आपका, V1 है, तो ये हो जाएगा V1 is equal to R one और I, I तो आपका I ही है, है ना। ये V1, V, I1, I2 तो है नहीं, current कहीं ज़्यादा कहीं कम, दोनों जगह current जब सेम है तो हम इसको 1 और 2 से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर दिखा रहे हैं कि इक्वल है। और दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, V2 is equal to हो जाएगा आर टू आई, ओके। ये यहाँ तक की बात आपको क्लियर हो गई। और ये हमने जो निकाला है ये किस, किस लॉ से निकाला है, ohm's law से, ठीक है। अब हम आते हैं यहाँ पर, देखिए V is equal to, अब पोटेंशियल, कितना पोटेंशियल ड्रॉप हुआ जो वहां पर बात बताई जा रही है, अब उसको यहाँ से स्टार्ट करो कि कितना इसमें पोटेंशियल में कितनी गिरावट आई, तो V is equal to V one plus V two, ठीक है। Total potential drop V is equal to V one plus V two. अब V is equal to है ना, तो वी वन की जगह पर वी वन की वैल्यू रखो, तो वी वन की वैल्यू बच्चों को क्या है यहाँ पर, ohm's law में से हमने देखा कि आर वन आई है, तो वी वन की जगह पर हमने आर वन आई रख दिया, और वी टू की जगह पे हम क्या रखेंगे, आर टू आई, तो वी टू की जगह पे आर टू आई रख दिया। अब हम देख रहे हैं कि दोनों ही जगह पर क्या है, आई है, ठीक है। तो आई मतलब दोनों सेम सेम है, मतलब आप इसको क्या कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर V is equal to I को हमने कॉमन ले लिया और ब्रैकेट में हमने कर दिया R one plus R two, ठीक है। दोनों से आई को हमने बाहर निकाल लिया कि तुम भी, तुम्हारे पास भी आया था, तुम्हारे पास भी आया था, तो दोनों में एक कॉमन चीज है तो उसको निकाल करके बाहर रख दो। इसको हमने मान लिया कि ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट है, ठीक है। अब हम आ, R one plus R two की जगह पे क्या रख सकते हैं? देखो दोनों ही, ये आर वन और ये are to, are one और are to की जगह पे आप क्या रख सकते हैं? आप रख सकते हैं equivalent resistance, ठीक है। मतलब आधा किलो आधा किलो दोनों को हटा करके हम एक किलो का भी तो रख सकते हैं ना, बस वही चीज। तो आर वन और are to दोनों को एक साथ अगर हमने यहाँ से हटा दिया तो इसको हम क्या रख सकते हैं? आर रख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? V is equal to I R, V is equal to I R, ठीक है। ये हो गया हमारा equation two. From equation one and two, अब इक्वेशन वन और टू से अब हमको क्या करना है? V की वैल्यू हमको क्या मिल रही है? I R मिल रही है। तो इस V की जगह पर भी अब चेंज करो, ठीक है। V की जगह पर रख दो इसको, I R को रख दो। सेकेंड मतलब सेकेंड वाला जो हमने v is equal to जो फाइंड किया है उसको उठा करके हम फर्स्ट वाले इक्वेशन में रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से v is equal to I R है, इस I R को उठाओ और यहाँ पर रख दो तो आपको क्या मिल जाएगा? अगर इसको हम यहाँ रखते हैं तो हमको मिलेगा I R, है ना, यहाँ पर I R हो जाएगा और इज इक्वल टू बाकी ये तो जैसा है वैसे का वैसे ही रहेगा। अब आप देख रहे हैं कि आई और आई दोनों साइड में ही है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको आप कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। इज इक्वल टू के इधर और इधर दोनों साइड में आई है, सेम सेम है, तो आपने इसको कैंसिल कर दिया, कैंसिल कर दिया तो क्या बचा आपके पास? R is equal to R one plus R two, ठीक है। ये आपको जो एक फॉर्मूला मिला है R is equal to R one plus R two, मतलब ये सीरीज कॉम्बिनेशन का, ये सीरीज कॉम्बिनेशन में जो resistance है ना, resistance जो हम कंबाइन करते हैं उसके लिए हमको एक कॉम्बिनेशन, ये एक फॉर्मूला मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला हमको क्या बताना चाहता है, वो यही बताना चाहता है कि जो आप इसमें सीरीज में अगर आपने अटैच किया है, है ना, हर डिस्टेंस पर और बिल्कुल ऐसे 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 उसी में वायर में आपने पैरेलल नहीं ले गए हैं, सीरीज में अगर ये, इसके बाद ये, इसके बाद तुम आ जाओ, इसके बाद तुम आ जाओ, इसके बाद तुम आ जाओ, इस तरीके से अगर आपने resistance को अटैच किया है तो सारे resistance को ऐड कर देंगे और उसकी जगह पर उन सारे को हटा करके अगर हम एक ही resistance बड़ा लगा देते हैं तो दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, इक्विवेलेंट होंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप पूछ के देखना current से कि तुमको चलने में कोई दिक्कत आई क्या, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि दोनों क्या है, एक इक्वल ही है। चाहे हम आधा किलो आधा किलो का दो रखें और तब भी हम तौलेंगे ना तो चीनी उतना ही आएगा, और उसको हटा करके एक किलो रखेंगे तो भी हमारा चीनी का अमाउंट उतना ही रहेगा, कम ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो हमने चीनी से पूछा कि तुम्हारे में कोई फ़र्क आया क्या, क्या तुम्हारे में कोई चीनी और ज़्यादा ऐड हो गया या निकल गया, तो चीनी कहता है, शुगर कहता है शक्कर कि नहीं, कोई भी चेंजेस नहीं आया है ना, जो भी आपने चेंजेस किया उधर किया, इधर तो और उधर भी जो आपने चेंजेस किया ना वो एकदम इक्वल चेंजेस किया था, इक्विवेलेंट किया था, इस वजह से कोई भी चेंजेस नहीं आया, शुगर में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। तो equivalent resistance in series is equal to the total resistance combined in circuit, ठीक है। जितने भी resistance आप सर्किट में जोड़ते हैं, अगर सीरीज में आप जोड़ते हैं तो उसका जो equivalent resistance होगा वो उन सब के कॉम्बिनेशन के बराबर होगा। इक्विवेलेंट मतलब उन सब के कॉम्बिनेशन के बराबर होगा, मतलब सारे को कंबाइन कर लो और पता कर लो कि अच्छा तुम जो है दो ओम के हो, तुम भी दो ओम के हो, है ना, फिर दो फिर दो फिर दो, तो सारे दो वाले को अटैच कर दो और उसके उसको चार मान लो है तो चारों को हटा करके उसकी जगह पे आप आठ ओम का resistance लगा दो, ठीक है। तो दोनों ही क्या होंगे, एक दूसरे के इक्विवेलेंट होंगे। तो हमको सीरीज कॉम्बिनेशन में ये फॉर्मूला मिलता है। अब इस पर कुछ न्यूमेरिकल्स आएंगे करने के लिए। आर आर क्या हो गया हमारा, equivalent resistance. Equivalent resistance is equal to क्या हो जाएगा, अगर सीरीज में है तो तो हो जाएगा R one plus R two plus R three plus so on, ठीक है। जितना भी आप कर लो और जितने भी आपको सीरीज अटैच करने हैं आप इसमें अटैच कर सकते हैं, ठीक है। ये equivalent resistance हो जाएगा। बात आपको समझ में आ गई। तो बच्चों ये हमने इसका एक्सप्लेनेशन तो देख लिया, ठीक है, पूरा आपको समझ में आ गया कि resistance क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने देख ली, ठीक है। अब मैं बताती हूँ इसकी थ्योरी। देखिए पूरा एक्सप्लेनेशन पढ़ने के बाद इसकी theory, combination of resistance. Resistance का जब हम कॉम्बिनेशन करते हैं तो हमारे पास दो वे होता है, मैंने आपको बताया, एक सीरीज कॉम्बिनेशन और दूसरा होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होता है, in series combination two or more resistance joined end to end so that the same current flow through each of the them, ठीक है। सबको सारे ही हम इसमें क्या करते हैं सीरीज में कि हर resistance को एंड टू एंड, मतलब इसका जहां पर एंड हो रहा है वहां से दूसरा स्टार्ट हो जाएगा और दूसरा जहां पर एंड होगा वहां से तीसरा स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से एंड टू एंड हम इसमें resistance को अटैच करते हैं। इस वजह से पूरे में current जो है वो क्या होता है, एक जैसा ही फ्लो होता रहता है। हमने कहीं भी कोई भी चेंजेस नहीं किया, इसलिए current पूरे वायर में एक जैसे ही जाएगा, ठीक है। Law of combination of resistance in series, ठीक है, कौन कौन से लॉ को हम फॉलो करते हैं। तो पहला, according to the law of combination of resistance in series, अगर आप सीरीज में जोड़ने जा रहे हैं तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, कुछ लॉ आपको फॉलो करने हैं। Their equivalent resistance is equal to the sum of, इसी बात का ध्यान रखना है कि जो equivalent resistance होगा वो क्या होगा, सारे resistance आपने जोड़े हैं ना उनके सम के इक्वल होगा, मतलब उन सबको ऐड कर दिए, वही बात जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, ऐड कर दीजिए तो equivalent resistance उसके इक्वल होगा। आपने कभी कभी मूवी में देखा है ना कि भाई मान लो कि पहाड़ है, उसके अंदर एक गुफा बनी हुई है, गुफा के अंदर कुछ एक ऐसे ऐसे पहले ज़माने में बहुत अजीब अजीब तरीके का था कि कुछ ऐसा है, इसको ऐसे घुमाओ तो ये गुफे का गुफा का दरवाज़ा खुल रहा है, अंदर जा रहे हैं, बहुत ऐसे जादुई टाइप का सब चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद उसमें आप देख रहे हैं कि एक कुछ जगमगाता हुआ मतलब डायमंड जैसा कुछ बना हुआ है, और लेकिन प्रॉब्लम जैसे ही उस डायमंड को आप उठाते हैं तो आप देखते हैं कि पूरा जो मतलब वो जो गुफा है है ना, वो उसमें जगह जगह से पत्थर टूट के गिरने लगते हैं, सब हिलने लगता है, भूकंप आने लगता है। तो आपको समझ में आ जाता है कि नहीं नहीं, ये ये यहाँ पर जो वजन रखा है हमको क्या करना पड़ेगा, इसके इसका वजन इसके इक्वल रखना पड़ेगा। तो अब ये बहुत फुर्ती से काम किया जाता है कि जो हीरो होता है वो उस वजन को उठा रहा है और उसकी जगह पर दूसरे को सेट किया है कि बिल्कुल इसके इक्विवेलेंट है ना, रत्ती भर का फर्क नहीं होना चाहिए, इसके वजन के बिल्कुल तौल के बराबर दूसरा कुछ भी अगर वजन रख देते हैं, दूसरा कोई पत्थर रख देते हैं, तो यहाँ से इस डायमंड को उठाया जा सकता है, ठीक है। तो ये डायमंड को उठाया, फट से उसको रख दिया, तो फिर ये देखा कि अच्छा ये जो गड़गड़ाहट हो रही थी, जगह जगह से पत्थर गिरे थे, वो सब बच गया। बस वही इक्विवेलेंट ही वहाँ पर भी इस्तेमाल किया जा रहा है ना। तो resistance में भी हमने क्या किया, उसको भनक भी नहीं पड़ी, उसको पता तक नहीं लगा सर्किट को, है ना, कि तीन resistance के बदले में यहाँ पर केवल एक ही resistance लगा दिया गया है, क्योंकि हमने उसके equivalent resistance लगाया है, इसलिए उसको भनक भी नहीं पड़ी, ठीक है। तो equivalent resistance is equal to the sum of the individual resistance, जो अलग अलग resistance है उसके क्या होता है, इक्वल होता है उसके सम के, ठीक है। तो R is equal to R one plus R two plus R three, ठीक है। अब देखो derivation derivation of equivalent resistance, मैंने जो आपको बताया एग्जाम में आता है कि डेरिवेशन मतलब फॉर्मूला बना के बताओ कि किस तरीके से हम करते करते आ रहे हैं, और लास्ट में हम देख रहे हैं कि वाकई यही बात आ रही है ना कि R is equal to R one plus R two plus R three. तो उसके लिए स्टार्ट आपको करना है वी से, ठीक है। V is equal to V one plus V two plus V three कर लो। उसके बाद वी वन की वैल्यू आपने क्या रखी है पहले resistance में, तो वो क्या हो जाएगा, आर वन हो जाएगा और आई हो जाएगा। तो बस R one I, R two I, है ना, आर थ्री आई, इस तरीके से करके, मतलब ये स्टार्ट आपको कहाँ से करना है, V is equal to V one plus V two से, है ना। और लास्ट में आप फाइनल देखेंगे, दो इक्वेशन बनेगा, दोनों इक्वेशन से तुलना करेंगे तो आपको ये वाला इक्वेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन हो चुका है उधर, इस वजह से मैंने आपको यहाँ पर नहीं बताया, ठीक है। अब देखो some result of series combination, series combination करने से हमको क्या फायदा मिलेगा, हम resistance को क्यों सीरीज में जोड़ रहे हैं, उससे कुछ हमको बेनिफिट होगा तभी तो जोड़ेंगे ना, तो बेनिफिट है, है ना। देखिए द current इन सेम, पहले तो कुछ बातें हैं, उसके बाद बेनिफिट उसके नीचे है। देखिए the current in same in each resistance of the circuit, है ना, current जो होगा सेम इज, है ना, current जो होगा वो पूरे सारे resistance में सेम current फ्लो करेगा, ठीक है, सारे ही resistance में सेम current फ्लो करेगा, क्योंकि आपने हर एक resistance को एंड पर ही बिल्कुल यहाँ पे गैप नहीं रखा और उसके एंड पर ही दूसरा वाला, वाला जो है वो अटैच कर दिया, ठीक है। तो सारे दो resistance में क्या होगा, एक जैसा ही current फ्लो करेगा, पहली बात। दूसरा, equivalent resistance is equal to the, वही वाली बात कि equivalent resistance जो होगा, जो उसके बदले में अगर हम एक resistance लगाते हैं तो वो इन तीनों resistance के, आ, के क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है। तो इन तीनों resistance के सम के इक्वल होगा, ये हो गई दूसरी बात। तीसरी, the total voltage across the combination is equal to the sum of the voltage drop. अब यहाँ से लेकर के जहाँ तक आपने resistance लगाया है वहाँ तक में voltage में क्या फर्क आया, तो जहाँ यहाँ का जितना ये voltage ड्रॉप हो रहा है, यहाँ पर voltage की जो कमी हो रही है, यहाँ पर जो voltage की कमी हो रही है, कोई तीसरा लगा दिया तो यहाँ पर जो voltage की कमी हो रही है, इन तीनों voltage की कमी को हम अटैच एक साथ जोड़ देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, तो हम देखते हैं कि अच्छा शुरू से लेकर के और लास्ट तक में हमारे टोटल यहाँ पर voltage कितना ड्रॉप हो रहा है, मतलब कितना voltage कम हो रहा है, यही बात यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। The net resistance is greater Than that of any individual resistance in the series combination. ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर आप अटैच करते हैं तो जाहिर सी बात है कि इसमें क्या होगा, इसमें resistance की मात्रा बढ़ रही है। अगर आपके पास कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जहां आप ये चाहते हैं कि resistance बढ़े, है ना, resistance आप बढ़ाना चाहते हैं, resistance बढ़े, तो resistance को बढ़ाने के लिए आपको सीरीज कंबाइन करना पड़ेगा, है ना। सारे resistance को सीरीज में अटैच कर दो तो वहां पर resistance, टोटल resistance की वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। देखो, if resistance are connected in series then the total resistance of the combination increase, है ना। टोटल जो resistance होगा उस पूरे सर्किट में टोटल जो resistance होगा वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। But in parallel it is decrease. लेकिन अगर आप पैरेलल में जोड़ते हैं ना तो वो डिक्रीज हो जाता है। वो कैसे डिक्रीज होगा वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर बात यह है कि एक है, एक, एक आपने खड़ा किया है किसको, आ, आपने एक खड़ा कर दिया किसी को कि भाई उसको आने मत देना, है ना। तो एक बंदा है, current आ रहा है, उसको रोक रहा है, और उसके बाद यहाँ पर दूसरा बंदा है, वो आ, अगर मान लो कि उससे छूट करके current आगे बढ़ा तो दूसरा बंदा भी उसको रोकने की कोशिश करेगा, उसके बाद तीसरा बंदा भी उसको रोकने की कोशिश करेगा। तो अगर आपने तीन तीन resistance लगा दिया है तो जाहिर सी बात है ना कि तीनों मिल करके उस बंदे को रोकने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जो current होगा, current उसको रोकने के लिए तीनों resistance मिल के काम करते हैं, यानी कि इस सर्किट के अंदर अब तीन मिलेंगे तो जाहिर सी बात है ना कि पावर बढ़ गया। तो यहाँ पर हम resistance का पावर बढ़ा रहे हैं, resistance का पावर बढ़ा रहे हैं, मतलब रोकने के लिए, current के रोकने की क्षमता बढ़ जाती है अगर आप resistance को सीरीज में अटैच करते हैं तो, ठीक है। तो आपके पास मान लो कि छोटे-छोटे resistance हैं, तो आपने छोटा-छोटा सा अटैच कर दिया resistance, ओके, आपके पास एक साथ बड़ा नहीं था तो आपने छोटे, कहते हैं ना तौलने गए थे तो अब नहीं मिला, एक किलो का नहीं है तो कोई बात नहीं, हमने आपने देखा होगा कि ऐसे जो तौलते हैं वो कर लेते हैं कि चलो इसकी जगह पे ये, इसकी जगह पे ये, ऐसे लेकर के वो कुल मिला करके वो मेजरमेंट कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर भी बात यही है कि आपके पास अगर छोटे छोटे resistance है तो उन सारे resistance को आपने सीरीज में जोड़ दिया तो आपको मिल गया एक पावरफुल resistance जो कि उस current को ज़्यादा से ज़्यादा रोकेगा। तो यहाँ पर resistance की वैल्यू क्या हो रही है, बढ़ रही है, resistance का पावर बढ़ रहा है और current को रोकने की पूरी कोशिश की जा रही है। तो अगर आपको current को रोकना है और resistance को बढ़ाना है, मतलब रोकने वाले को की मात्रा बढ़े, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सीरीज कॉम्बिनेशन करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर बच्चों ये हमारा टॉपिक यहाँ पर खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन, ओके। तो अभी के लिए स्टडी करते रहिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो ओके, हैव नाइस डे।